एक ऐसा स्टॉक जिसने अपने इन्वेस्टर के घर बार कपड़े वपड़े सब बिकवा दिए। हमने अभी तक आपको अच्छी कंपनीज के बारे में बताया है। आज हम बताएंगे वेल्थ डिस्ट्रॉयर कंपनीज से कैसे बचें। कंपनी का नाम है birla tyre। अब सब सोच रहे होंगे नाम के आगे तो बिरला है तो कंपनी तो अच्छी होगी। ऐसा नहीं होता दोस्तों। चलिए चलते हैं चार्ट पे और समझते हैं कि कंपनी ने कैसा परफॉर्म करा है। देखिए 2020 में स्टॉक तीन रुपए से चलते चलते सैंतालीस रुपए का हाई लगाया, यानी कि 1500% से भी ज्यादा का रिटर्न। ये सब ऑपरेटर्स की रिटेल इन्वेस्टर को फंसाने की बहुत बड़ी चाल थी, क्योंकि छोटी-छोटी कंपनीज में प्राइस को मैनिपुलेट करना आसान होता है। लगभग 2020 से लेकर 2022 तक ये स्टॉक 20 से 40 की रेंज में ट्रेड करता रहा। बहुत ही ज्यादा रिटेल इन्वेस्टर ने इस समय इस स्टॉक में बिना देखे बिना समझे इन्वेस्ट कर दिया होगा। ये सोचते हुए ये स्टॉक आने वाले समय में आसमान की बुलंदियों में पहुंच जाएगा और हम मालामाल बन जाएंगे। लेकिन कंपनी के गिरते हुए प्रॉफिट्स और फंडामेंटल इशू की वजह से ये स्टॉक नीचे की तरफ ऐसे टूटा कि रुकने का नाम ही नहीं लिया। अभी ये स्टॉक सिर्फ चार रुपए का रह गया है, उसमें भी डेली लोअर सर्किट लग रहा है और कोई रिटेल इन्वेस्टर बेच भी नहीं पा रहा। आइए जानते हैं इतने बड़े डिजास्टर का रीजन क्या रहा। 2020 में जब ये स्टॉक 1500% बढ़ा था तब भी ये कोई प्रॉफिट मेकिंग कंपनी नहीं थी। 2020 में इसका लॉस 280 करोड़ था, जबकि बढ़ते बढ़ते 2020 में 656 करोड़ तक पहुंच गया है। अब आप खुद सोचिए, जो कंपनी प्रॉफिट ही नहीं कमा रही उसमें इन्वेस्ट करने का क्या मतलब बनता है। जब भी कोई स्टॉक खरीदने हो हमें कंपनी के मोस्ट इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स जैसे कि ईपीएस यानी earning per share, PE ratio यानी कि price to earning ratio, डेप्ट टू इक्विटी रेशियो, आरओई यानी कि return on equity, dividend yield जैसी मेन चीजें जरूर देखनी चाहिए। अगर आपको इन सब चीजों के बारे में डिटेल में जानना है तो कमेंट सेक्शन में बताइए, हम आपको एक बढ़िया सी डिटेल वीडियो बना के देंगे। बेल आइकन दबाइए और अगर डेली सीखना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हैप्पी इन्वेस्टिंग दोस्तों।